आज हम बात करेंगे प्रोसेस ऑफ soil formations. तो soil formation का जो प्रोसेस होता है वो बहुत सारी स्टेप्स में कंप्लीट होता है। कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं उनको जो इफेक्टेड करते हैं उनके बारे में अपन आज देखेंगे। तो अपना पहला जो स्टेप है वो है फ्रेगमेंटेशंस और वेदरिंग, यानी कि जो soil formation का जो प्रोसेस होता है उसमें जो पेरेंटल रॉक्स के फ्रेगमेंटेशन से वो स्टार्ट होता है। फ्रेगमेंटेशन की वह प्रोसेस है जो फिजिकली, केमिकली और बायोलॉजिकल फैक्टर्स के कारण होती है। इस फ्रेगमेंटेशन में निर्मित जो पार्टिकल्स होते हैं उनको अपन रिगोलिथ कहते हैं और यह जो फ्रेगमेंटेशन होता है वो थ्री टाइप्स का होता है। अब अपन इन टाइप्स की बात करेंगे तो पहला टाइप्स है इसमें फिजिकल वेदरिंग। इस प्रकार का जो फ्रेगमेंटेशन होता है उसमें विभिन्न जो क्लाइमेटिक फैक्टर्स, रॉक्स पर मैकेनिकल इफेक्ट डालने वाले, इनके प-, कारण ही जो उनके पार्टिकल्स का जो साइज होता है वो धीरे धीरे कंटिन्यूस प्रोसेस में छोटा होता जाता है, घटता जाता है। इन फैक्टर्स के कारण जो पेरेंटल्स मटेरियल होता है उसमें किसी प्रकार का केमिकल चेंजेस नहीं होता है। ये फैक्टर्स टेम्परेचर्स, वाटर, आइस या ग्रेविटी और एयर के रूप में प्रेजेंट होते हैं। टेम्परेचर के द्वारा जो विषमांगी स्ट्रक्चर्स होती है जिस रॉक्स की, उसमें क्या होता है, फ्रेगमेंटेशन शुरू हो जाता है। इस प्रकार की रॉक्स दिन में अधिक टेम्परेचर के कारण क्या होती है, डिस्पर्स यानी कि वो बढ़ती जाती हैं, प्रसारित होती हैं। जबकि नाइट में जब टेम्परेचर लो होता है तो उसके बाद में उनमें कॉन्स्ट्रक्शन होता जाता है और उसके कारण वो सिकुड़ जाती हैं, संकुचित होती हैं। इस कारण रॉक्स का जो पार्ट है जिसमें इंटरनल टेंशन उत्पन्न होता है और वह रॉक्स को छोटे-छोटे कणों में टूटना शुरू हो जाती है। तो इसी तरह से अपन देखते हैं आगे जाकर कि जो वाटर के द्वारा भी जो रॉक्स का फ्रेगमेंटेशन होता है, रेन वाटर्स, रेन के कारण जो वाटर, जो रेन के साथ जो तेज स्पीड में जब वाटर आता है, पानी बरसता है, तो रॉक्स पर मैकेनिकल प्रेशर्स वो डालते हैं जिससे वे छोटे-छोटे पार्टिकल्स में फ्रेगमेंटेड हो जाते हैं। ये जो पीस बनते हैं छोटे-छोटे, वो, अ, जब बहुत बड़ी वैली होती है उसमें तेज़ी से वो प्रभावित हो रहे जो जल के घर्षण के कारण छोटे-छोटे कणों में वो चेंज हो जाते हैं, मॉडिफाई हो जाते हैं।
यानी कि जब उस पार्टिकल टूटेगा, टूट के वहाँ से वैली में या बहुत ज़्यादा ढलान होगा माउंटेन में तो वो गिरेगा और गिर के वो छोटे छोटे जो पीसेज में वो कन्वर्ट हो जाएगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जहाँ जो समुद्री धाराएँ होती हैं उनके कारण भी अलग अलग जो उनका डायमीटर्स होता है वाले पार्टिकल्स वहाँ पर सेपरेट हो जाते हैं और जिसके कारण जो छोटे उनका जो डायमीटर्स होता है वो वाले पार्टिकल्स होते हैं वो समुद्र के पैंदे में एकत्रित होकर उसको मैराइन सॉइल का फॉर्मेशन करते हैं और सर्दियों में पानी के जम जाने के कारण वहाँ पर हिम का फॉर्मेशन होता है। यह जो हिम या जो आइस होती है वो रॉक्स में उपस्थित जो खांचों में जम जाती है, जिन जिससे इनके क्या वॉल्यूम में ग्रोथ होती है, जिसके पर, जिसके परिणाम स्वरूप वहाँ पर प्रसरण दाब के बढ़ने से वो चट्टानें टूट जाती हैं। अंत में जो तेज हवाओं के कारण जो सॉइल के पार्टिकल्स होते हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर विस्थापित होते हैं। इस विस्थापन के दौरान भी इसका आकार छोटा हो जाता है। तो ये अपना जो फिजिकल वेदरिंग्स होती है कि कौन-कौन से जो फैक्टर्स होते हैं, किस-किस प्रकार से उन पार्टिकल्स को तोड़ते हैं। अब अपन अगला जो शुरू करेंगे वो है केमिकल वेदरिंग। केमिकल वेदरिंग में यानी कि जो फिजिकली जो फ्रेगमेंटेड के पश्चात जो रॉक्स में बहुत ज़्यादा उसकी जो सरफेस है उसमें केमिकल इफेक्ट शुरू हो जाते हैं, केमिकल्स के वो कांटेक्ट में आती है और ये केमिकल इफेक्ट उनको मैकेनिकल फ्रेगमेंटेशन के साथ साथ चलता रहता है। ये केमिकल चेंजेज होते हैं, उनमें जो प्राइमरी केमिकल्स जो प्रोडक्शन होते हैं, सेकेंडरी केमिकल प्रोडक्ट होते हैं, उनमें वो चेंज होते हैं। तो इस केमिकल्स जो चेंज रूपांतरण है उसके लिए वहाँ की कितनी नमी है, वहाँ कितनी तेज़ एयर फ्लो हो रही है, अतः यह एक रूपांतरण मरुस्थल में अधिक प्रभावी नहीं होता है। इस केमिकल्स फ्रेगमेंटेशंस या वेदरिंग में निम्न प्रोसेस होते हैं, जिसमें पहला है सॉल्यूशंस। सॉल्यूशन में है कि जो वाटर होता है वो विभिन्न केमिकल्स रिएक्शंस के लिए एक सॉल्वेंट का कार्य करता है और वाटर के कारण जो पानी में जो डिजोल्व मैटर होते हैं, जिसमें जिप्सम भी होता है, चूना पत्थर होता है, वो सेपरेट हो जाते हैं और इन जो पदार्थों का जो सॉल्यूशन होता है वो नेगेटिव चार्ज वाले जो कोलाइड पार्टिकल्स होते हैं उनके द्वारा अवशोषित हो जाते हैं और या निक्षालन के द्वारा उनको चेंज यानी सेपरेट कर लिया जाता है। इसी तरह से हाइड्रोलाइसिस की बात करेंगे तो हाइड्रोलाइसिस का जो प्रोसेस होता है वह भी केमिकल्स प्रोसेस की जैसी ऑक्सीडेशंस या अपना मेटाबॉलिक्स के साथ वो कंप्लीट होता है। इस प्रोसेस में calcium, magnesium, potassium, sodium, silicon के जो आयंस होते हैं वो वाटर सॉल्यूशन में आ जाते हैं, जो वहाँ के प्लांटों के द्वारा वो क्या करते हैं कि अवशोषण उनको एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और वो उनके लिए यूज आता है। इसी तरह से ऑक्सीडेशंस होता है। ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेशन में जब जो मिनरल्स का ऑक्सीडेशन होता है तो ऑक्साइड फॉर्मेशन, ऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है और ऑक्सीडेशन की जो प्रोसेस है वो प्रचुर जो वायुयुक्त जो सॉइल होती है उस जैसे आयरन के ऑक्सीडेशन के साथ अपन देखते हैं कि उसका जो फेरिक ऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है, जैसे फोर एफ ई ओ और ऑक्सीजन से मिलकर two F E two O three बनाता है और इनके और आगे ऑक्सीकरण होने पर जो रॉक्स होती है उसका केमिकल फ्रेगमेंटेशन या वेदरिंग हो जाता है। इसी तरह से रिडक्शंस होता है। रिडक्शंस में भी अपन देखते हैं कि उसकी जो क्रिया होती है वो वेट यानी नम और कम एयर युक्त जो सॉइल होती है उसमें यह होता है। अर्थात किसी भी सजीव से जो ऑक्सीजन निर्मुक्त होती है, जैसे अपन देखते हैं कि जो फेरिक ऑक्साइड का ऑक्सीडेशन होने पर इसका जो चेंजेज होता था वो फेरिक ऑक्साइड में हो जाता है, फेरिक ऑक्स जो फेरस ऑक्साइड में हो जाता है, यानी two F E two O three आगे चलकर ये ये टूटेगा और टू एफ ई ओ और प्लस ओ टू बन जाएगा। तो इस तरह से वो फेरस ऑक्साइड का फॉर्मेशन होगा। इसी तरह जो अपना कार्बिनेशंस है उसमें भी ये जो प्रोसेस है उसमें वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के जो संयोजन से कार्बनिक एसिड्स का फॉर्मेशन होता है, जिसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम तथा जो मिनरल्स के हाइड्रोक्साइड के साथ क्रिया करके कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट का फॉर्मेशन होता है। और ये जो कार्बोनेट होते हैं वो रॉक्स की गहराई में स्थापित हो जाते हैं या पानी के साथ बह कर चले जाते हैं। इसी तरह अपन बात करेंगे हाइड्रेशन की, और हाइड्रेशन में अपन देखते हैं कि जो हाइड्रेशन की क्रिया के दौरान जो पानी के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो केमिकल रूप से जो रॉक्स के जो मिनरल्स हैं उनके साथ में वो अटैच हो जाते हैं और इस कारण से वो जो हाइड्रोलाइसिस और वो मिनरल्स एक तरह से बहुत ज़्यादा अटैच होकर उनके रिलेशनशिप अच्छी हो जाती है। इसी तरह अपन बा, बात करेंगे अब अपना बायोलॉजिकल्स वेदरिंग। तो बायोलॉजिकल्स वेदरिंग में अपन देखते हैं और बायोलॉजिकल वेदरिंग को अपन आगे चलकर अपन पढ़ेंगे और इसमें कौन-कौन से वो जैविक कारक हैं जो इसको इफेक्टेड करते हैं।